Hello students, competition community के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर मैं आपका स्वागत करता हूं। मैं कमलेश कुमार सिन्हा। आज जो आपकी एमसीक्यू की जो सीरीज़ चल रही है उसे फिर हम लोग कंटिन्यू करेंगे, जिसमें हम इतिहास के प्रश्नों का अध्ययन कर रहे थे। इतिहास के प्रश्नों का जो अध्ययन कर रहे थे, पिछले क्लासेस में हमने मध्यकालीन भारत की शुरुआत की थी, उसी टॉपिक को हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे और आज कुछ नए प्रश्नों को हम लोग देखेंगे जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में आए हुए हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा युद्ध एक पक्ष द्वारा लड़ा गया और जिसमें प्रथम बार प्रथम बार तोपों का प्रयोग किया गया, फर्स्ट बार तोप का प्रयोग किया गया, ये कौन सा युद्ध था? कौन सा युद्ध था? First battle of Panipat, Panipat का प्रथम युद्ध, खानवा का युद्ध या प्लासी का युद्ध, या बोलना चाहिए आपका पानीपत का तीसरा युद्ध। तो यहाँ पर हम लोग मुगल काल में पहुँच चुके हैं और मुगल काल में मुगल काल में मुगल काल की यानी मुगल वंश की स्थापना करने वाला जो था वह था बाबर। और बाबर ने ही पहली बार पहली बार पानीपत के प्रथम युद्ध में तोपों का प्रयोग किया। तो आपका फर्स्ट ऑप्शन क्या है? करेक्ट है, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है। तो थोड़ी सी पानीपत के प्रथम युद्ध के बारे में जान लेते हैं। पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था, ये हुआ था आपका 1526 में, 1526 में, जिसे इस युद्ध का लड़ा गया था बाबर के द्वारा, बाबर के द्वारा और लोदी वंश के शासक इब्राहिम लोदी के बीच, इब्राहिम लोदी। तो यहाँ पर दो लोगों ने यह युद्ध लड़ा था, ये लड़ाई लड़ी थी, वह कौन था? बाबर था और इब्राहिम लोदी, जिसमें इब्राहिम लोदी की पराजय हुई, इब्राहिम लोदी हार गया और बोलना चाहिए लोदी वंश भी समाप्त हुआ, उसके साथ आपका दिल्ली सल्तनत भी समाप्त हुआ। इस युद्ध की कुछ खासियत भी रही थी, जैसे पानीपत के फर्स्ट युद्ध में, प्रथम युद्ध में आपका जैसे यहाँ पर बताया गया कि पहली बार तोप का यूज़ किया गया, पहली बार तोप का यूज़ किया गया इस युद्ध में। साथ ही साथ एक पद्धति है, एक टेक्निक है, उसका भी यूज़ किया गया, उसको हम लोग बोलते हैं तुलगुमा पद्धति, तुलगुमा पद्धति। इस तुलगुमा पद्धति का भी प्रयोग किसमें किया गया आपका? फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत 1526 में बाबर के द्वारा किया गया। इस तुलगुमा पद्धति में क्या किया जाता था, अपने विपरीत, अपने विरोधियों को चंद्रमा के आकार में, चंद्रमा के आकार में कुछ इस प्रकार के आकार बनाकर, जैसे कि यहाँ पर इब्राहिम लोदी खड़ा है और यहाँ पर बाबर खड़ा है, तो बाबर के सैनिक मान लो इस तरफ खड़े हैं, तो बाबर के सैनिक क्या करते थे, इसे मान लो अपोजिट में आपका इब्राहिम लोदी खड़ा है तो उसे चंद्रमा की आकृति में घेर लिया करते थे। इस प्रकार से इब्राहिम लोदी को घेर लिया गया था पानीपत के फर्स्ट बैटल में, और चंद्रमा की आकृति में घेरते हुए क्या किया गया, इब्राहिम लोदी की हत्या कर दी गई बाबर के द्वारा। इसी टेक्निक को क्या बोला गया है, तुलगुमा पद्धति बोला गया है। और साथ ही साथ इसमें बाबर ने क्या किया, बाबर ने क्या किया, बाबर ने तोपों का प्रयोग किया, तोपों का प्रयोग किया। अगला खानवा का युद्ध। खानवा के युद्ध में कौन पराजित हुआ? Battle of Khanwa. Battle of Khanwa में कौन हार गया?
तो यहाँ पर बाबर जब आया आपके भारत में, बाबर जब आपके भारत में आया तो उसने फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत लड़ा और इब्राहिम लोदी को समाप्त किया। इब्राहिम लोदी के साथ यानी दिल्ली सल्तनत भी समाप्त हुई और मुगल वंश की स्थापना की। तो पहला जो बैटल लड़ा गया पानीपत का फर्स्ट युद्ध, उस प्रथम युद्ध के बाद, प्रथम युद्ध के बाद बाबर के द्वारा जो दूसरा युद्ध लड़ा गया था वह था खानवा का युद्ध, खानवा का युद्ध। और यह युद्ध लड़ा था बाबर ने 1527 में, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ सत्ताईस में, पंद्रह सौ सत्ताईस में इस युद्ध को लड़ा था। और इस युद्ध में जो हारा था, यानी बाबर के साथ जिसने ये युद्ध लड़ा, खानवा का युद्ध लड़ा, वह था राणा सांगा। वह कौन था? राणा सांगा। इस युद्ध में ऐसा हुआ था कि बाबर ने जो प्रथम युद्ध लड़ा था, पानीपत का प्रथम युद्ध, उसके बाद उसकी जब सेना कहीं ना कहीं एक मन से हार गई थी, युद्ध लड़ना नहीं चाह रही थी। जब खानवा के युद्ध के यानी नेक्स्ट 1526 के बाद 1527 में 1527 में जब बाबर ने अपने सैनिकों को बोला कि अगला हम लोग युद्ध लड़ने जा रहे हैं, खानवा का युद्ध या बोलना चाहिए राणा सांगा के खिलाफ युद्ध लड़ने जा रहे हैं, तो बाबर के सैनिकों ने शुरुआती दौर में मना कर दिया। तब बाबर ने, बाबर ने सैनिकों का उत्साह वर्धन करने के लिए, यानी उत्साह बढ़ाने के लिए, उत्साह बढ़ाने के लिए इसने एक जिहाद का नारा दिया, जिहाद का नारा दिया। और ये जिहाद का नारा कब दिया उसने? इस जिहाद के नारे को इसने दिया इसी खानवा के युद्ध में, और इस युद्ध को धर्म युद्ध में बदल डाला और इसके सैनिकों ने वीरता के साथ लड़ाई लड़ी, जिसमें आपके राणा सांगा क्या हुए, पराजित हुए। तो यहाँ पर हम लोग देख लें कि बाबर ने और कौन कौन से युद्ध लड़े उसके बारे में जान लेते हैं हम लोग। बाबर ने एक पहला युद्ध लड़ा था, वो क्या था? पानीपत का प्रथम युद्ध। बाबर ने लड़ा पानीपत का प्रथम युद्ध, यह लड़ा था 1526 में, 1526 में। दूसरा इसने लड़ा खानवा का युद्ध, खानवा का युद्ध, battle of Khanwa, battle of Khanwa, यह लड़ा इसने 1527 में, 1527 में। तीसरा इसने लड़ा चंदेरी का युद्ध, battle of Chanderi, battle of Chanderi, battle of Chanderi इसने लड़ा 1528 में। और चौथा था इस युद्ध का, यानी बाबर के द्वारा लड़ा गया अंतिम युद्ध, उसे बोलेंगे घग्गर का युद्ध, घग्गर का युद्ध। और यह घग्गर का युद्ध हुआ था 1529 में, 1529 में। तो आपको जोड़ी बनाओ, मैच द फॉलोइंग में ये क्वेश्चन आ सकता है कि आपको कनेक्ट करना होगा कौन कौन से युद्ध कब कब लड़े गए। तो आपको फर्स्ट बैटल ऑफ पाना, पानीपत 1526, खानवा आपका लड़ा गया 27 में, चंदेरी आपका 28 में, और लास्ट में घग्गर का युद्ध 1529 में, 1529 में इसे लड़ा गया। अगला क्वेश्चन, तुजुके बाबरी किस भाषा में लिखी गई है? तुजुके बाबरी, तुजुके बाबरी जो है बाबर की आत्मकथा हुआ करती थी, बाबर की आत्मकथा। तो ये क्या थी? पहली चीज बाबर की आत्मकथा। तो बाबर ने, बाबर ने तुजुके बाबरी लिखी थी, अपनी आत्मकथा लिखी थी। उसमें आपको बताना है कौन सी भाषा में थी, फारसी, अरबी, तुर्की या उर्दू। तो बाबर ने जो भाषा का प्रयोग किया था वह थी तुर्की, तुर्की भाषा का इसमें प्रयोग किया।
फिर आगे चलकर, आगे चलकर तुजुके बाबरी को, तुजुके बाबरी का अनुवाद किया गया, फारसी भाषा में अनुवाद किया गया और इस पुस्तक का नाम हुआ तुजुके बाबरी का नाम बाबर नामा रखा गया। तो आपको पूछेगा कि बाबर नामा कौन सी भाषा में है, तो यह थी फारसी भाषा में, फारसी भाषा में। तो इसका अनुवाद पहले शुरुआत में तुर्की भाषा में था तुजुके बाबरी के नाम से, बाद में बाबरनामा लिखी गई किसमें, फारसी भाषा में, फारसी भाषा में। अगला क्वेश्चन, हुमायूं के द्वारा लड़े गए चार प्रमुख युद्धों का तिथि अनुसार सही क्रम में बताइए। यानी हुमायूं ने जो बाबर के बाद, बाबर के बाद अगला जो शासक आया मुगल वंश का शासक, वह था हुमायूं। हुमायूं तो हुमायूं के द्वारा चार कौन सी लड़ाइयाँ लड़ी गई थी? तो जैसे मैंने बताया पिछला जो क्रम था हमने देखा था बाबर के टाइम में, बाबर ने भी चार लड़ाई लड़ी, उसमें भी आपको क्रम में जमाने बोल सकता है। वैसे ही यहाँ पर हुमायूं के द्वारा युद्ध लड़े गए, उसको आपको क्रम में जमाना है। तो यहाँ पर जो आप देखेंगे एक बैटल है यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी, जिसमें देवरा, देवरा का युद्ध इसने सबसे पहले लड़ा हुमायूं ने, फिर चौसा का लड़ा, फिर कन्नौज या बिलग्राम का युद्ध लड़ा और उसके बाद इसने सरहिंद का युद्ध लड़ा। यानी ऑप्शन नंबर आपका डी करेक्ट है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। जिसमें हुमायूं जो है, हुमायूं जो है याद रखिएगा, हुमायूं जो है चौसा के युद्ध में, चौसा का युद्ध और साथ ही साथ कन्नौज, कन्नौज जो यूपी में पड़ेगा, इस कन्नौज के युद्ध में 1539 और 1540 में, इस दोनों लड़ाइयों में आपका हुमायूं पराजित हो गया था, दोनों लड़ाइयों में हार गया था। और हारा किससे था? हारा था यह सूर साम्राज्य के एक शासक जिसका नाम था शेर शाह सूरी। तो हारा किससे था? यह शेर शाह सूरी से चौसा के युद्ध और कन्नौज के युद्ध में हार गया था। चौसा के युद्ध में हुआ यह था कि चौसा के युद्ध में बोला जाता है कि जब यहाँ पर शेर शाह सूरी ने पूरा हुमायूं को हर तरफ से घेर लिया था, तो हुमायूं अपनी जान बचाने के लिए पास की एक नदी में कूद गया। और जब पास की एक नदी में कूदा तो वहां पर उसकी जीवन की रक्षा यानी उसकी जान जिसने बचाई वह था भिस्ती। यानी चौसा के युद्ध के बाद, ये अभी अभी व्यापम का भी पिछले साल का ही क्वेश्चन रहा है, इसलिए मैं इस चीज़ को बता रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पर हुमायूं की जीवन की रक्षा एक भिस्ती ने की थी, भिस्ती ने इसकी रक्षा की और हुमायूं की जान बचाने के कारण इस भिस्ती को हुमायूं ने मुगल वंश का या बोला चाहिए मुगल काल में पहली बार मुगलों में कोई एक राजा बना, वो कौन राजा बन रहा है? भिस्ती को। और भिस्ती को राजा बनाया क्या? एक दिन का राजा बनाया भिस्ती को। भिस्ती को हुमायूं ने एक दिन का, एक दिन का राजा बनाया। और ये भिस्ती भी एक दिन का राजा बना तो नए टाइप के सिक्के जारी कर दिया। और वो कौन से थे? चमड़े के सिक्के। याद रखिएगा, ये भिस्ती भी एक दिन का राजा बना और चमड़े का सिक्का जारी कर दिया, चमड़े का सिक्का, चमड़े का सिक्का। क्लियर है? तो याद रखिएगा हुमायूं जो है चौसा के बैटल, बैटल ऑफ चौसा और बैटल ऑफ कन्नौज, कन्नौज को कई बार बिलग्राम भी बोला जाता है, तो याद रखिएगा बिलग्राम या कन्नौज आपको बोलेगा तो आप लगाएंगे करेक्ट आंसर बिलग्राम या कन्नौज। तो चौसा और बिलग्राम या कन्नौज के युद्ध में शेरशाह सूरी के द्वारा हुमायूं आपका हार गया था और हारने के बाद इसे कहीं ना कहीं अपनी सत्ता छोड़नी पड़ी थी। इसी कारण से बोला जाता है कि हुमायूं ने दो बार शासन किया, एक बार जब इन युद्ध में हारा और उसके बाद वापसी की इसने सरहिंद के युद्ध के साथ। सरहिंद के युद्ध में यह जीत गया और वापस इसने अपना वंश संभाला, अपना सत्ता संभाला। क्लियर है? अगला क्वेश्चन, शेरशाह की मृत्यु हुई। शेरशाह की मृत्यु के बारे में यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है। तो शेरशाह जो है, शेरशाह की मृत्यु होती है 1545 में, 1545 ईस्वी में शेरशाह की मृत्यु हो जाती है अपने अंतिम अभियान में, जहां पर तोप के गोले के फटने से इसकी मृत्यु हो जाती है। अब मृत्यु होने के बाद आप देख रहे हो यहाँ पर दिया है कुछ जगह का नाम, आगरा, कालिंजर या रोहतास या सासाराम। सासाराम तो कालिंजर जो है इसका अंतिम अभियान होता है, अंतिम अभियान होता है, और आगरा और रोहतास में इसका कोई दूर दूर तक रिश्ता नहीं था। ये बिहार के एक्चुअल में शासक हुआ करता था शेरशाह सूरी, या सूर साम्राज्य भी जहां पर था वो था बिहार उस समय। तो बिहार में ही, बिहार में एक जगह पड़ेगा जिसको बोलेंगे सासाराम। सासाराम में आपको हुमायूं, सॉरी, आपको शेरशाह का, शेरशाह का मकबरा मिलेगा। तो आपको सासाराम में किसका मकबरा मिलेगा? शेरशाह का। अब ये क्वेश्चन क्यों बना है इसको भी ध्यान दीजिए। मकबरा बनना नॉर्मल बात नहीं है, बट इसका जो मकबरा बन रहा है, शेरशाह का मकबरा जो बन रहा है, ये पानी के अंदर या बोलना चाहिए कि झील के अंदर, सासाराम में झील के अंदर बना हुआ पहला मकबरा भी आप बोल सकते हो, है ना। पहली बार ऐसा देखा गया कि झील के अंदर या पानी के अंदर ये मकबरा बनाया गया। और ये किसका मकबरा था? शेरशाह सूरी का मकबरा था। ये कहाँ बनाया गया? सासाराम बिहार में। सासाराम कहाँ पड़ेगा? याद रखिएगा, सासाराम बिहार में पड़ेगा। अगला क्वेश्चन, हल्दी घाटी का युद्ध किस वर्ष हुआ था? हल्दी घाटी का battle of Haldi Ghati, battle of Haldi Ghati किस साल में हुआ था, इसे पूछा है। तो देख लेते हैं, सत्रह सौ इकसठ, seventeen sixty one, fifteen seventy six, fifteen fifty six, fifteen twenty six और आपका इसमें जो ऑप्शन है आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो इसमें करेक्ट आंसर होगा पंद्रह सौ छिहत्तर। पंद्रह सौ छिहत्तर में हल्दी घाटी का युद्ध हुआ और इस हल्दी घाटी के युद्ध में यहां पर महाराणा प्रताप, महाराणा प्रताप यह युद्ध लड़ा गया महाराणा प्रताप और अकबर के बीच। मुगल काल के एक शासक जिनका नाम है अकबर, अकबर और महाराणा प्रताप के बीच यह युद्ध लड़ा गया, हल्दी घाटी का युद्ध। अदर जो ऑप्शन है उसे भी देख लेते हैं। यह भी एक बैटल का ही आपका युद्ध का ही वर्ष है। जैसे अगर 1761 की बात करें तो 1761 में लड़ा गया था पानीपत का, पानीपत का तृतीय युद्ध, थर्ड बैटल ऑफ पानीपत लड़ा गया 1761 में। वैसे अगर इस ऑप्शन को भी देखें 1556 को, तो इस समय लड़ा गया था पानीपत का द्वितीय युद्ध 1556 में।
पानीपत का द्वितीय युद्ध, सेकंड बैटल ऑफ पानीपत। और 1526 में जैसे अभी शुरुआती क्वेश्चन में हमने देखा था बाबर के द्वारा पहला युद्ध लड़ा गया था, वो क्या था? पानीपत का फर्स्ट युद्ध। तो पानीपत का प्रथम युद्ध लड़ा गया था कब? प्रथम युद्ध, पानीपत का प्रथम युद्ध लड़ा गया कब? 1526 में, 1526 में। तो हल्दी घाटी के बारे में पूछा तो हल्दी घाटी का युद्ध लड़ा गया था, वो लड़ा गया 1576 में महाराणा प्रताप और अकबर के बीच। निम्नलिखित में से किस मुस्लिम शासक ने तीर्थ यात्रा कर को समाप्त कर दिया? तीर्थ यात्रा कर जो हिंदू आज, आज के टाइम में या पहले के टाइम में भी तीर्थ यात्रा पर जाया करते थे, उन पर टैक्स लगाया जाता था। जैसे एक जजिया कर भी लगा करता था, पहले मैंने बताया था मोहम्मद बिन कासिम ने शुरुआत किया था जजिया कर का, वैसे ही एक तीर्थ यात्रा कर हुआ करता था। इस तीर्थ यात्रा कर को मुगल वंश के एक शासक जिनका नाम है अकबर, अकबर ने इस तीर्थ यात्रा को समाप्त कर दिया, तीर्थ यात्रा कर को समाप्त कर दिया। तो अकबर के द्वारा, अकबर के द्वारा क्या किया गया, इस तीर्थ यात्रा कर को समाप्त किया गया। तो ये कब किया गया उसे भी जान लेते हैं, थोड़ी सी चीजों को याद रखिएगा। अकबर ने पंद्रह सौ बासठ में, 1572 में, पंद्रह सौ बासठ में इसने स्लेव सिस्टम या दास प्रथा को समाप्त किया। सबसे पहले जब अकबर शासन में आया तो यहाँ पर दास प्रथा को समाप्त किया, दास प्रथा, स्लेव सिस्टम। फिर उसने, फिर उसने पंद्रह सौ तिरसठ में, 1563 में, 1563 में इसने क्या किया, तीर्थ यात्रा कर को समाप्त किया। तीर्थ यात्रा पर जो कर लगाए जाते थे उसे समाप्त किया। उसके बाद पंद्रह सौ चौंसठ में, 1564 में कंटिन्यू ये हो रहा है, बासठ में दास प्रथा, तिरसठ में तीर्थ यात्रा कर, और चौंसठ में, चौंसठ में मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा मैंने बताया था अरबों के टाइम में यहाँ पर, अरबों के टाइम में यहाँ पर क्या हुआ, जजिया कर लगाया गया था, जजिया कर। तो जजिया कर को समाप्त किया गया चौंसठ में। यहां पर क्या किया गया, जजिया कर, जजिया कर समाप्त किया गया। तो 1564 में क्या किया गया, जजिया कर को समाप्त किया गया। 63 में तीर्थ यात्रा को अकबर ने समाप्त किया, और 62 में क्या किया, दास प्रथा को समाप्त किया। इसी कारण से अकबर जो है मुगल वंश में, मुगल वंश के हर शासकों के बीच में अकबर को महान बोला जाता है। ये इसके कुछ कारण भी आप बता सकते हैं। अकबर काल में, अकबर काल में, अकबर के समय में भू राजस्व की एक प्रथा चली थी जिसका नाम था आईने दहसाला। आईने दहसाला, आईने दहसाला पद्धति किसके द्वारा निर्मित की गई थी? आईने दहसाला। तो अकबर के नवरत्न हुआ करते थे, अकबर के नवरत्नों में से ही एक ने आपका आईने दहसाला पद्धति की शुरुआत की थी। तो यहाँ पर देख लेते हैं हमने, शाहनवाज खां, अब्दुल रहीम खान खाना, टोडरमल, मुल्ला दो प्याजा, मुल्ला दो प्याजा। तो अकबर के नव, नवरत्नों में, नवरत्नों में एक व्यक्ति था जिसका नाम था टोडरमल, और टोडरमल इस, इस समय का वित्त मंत्री या फाइनेंस मिनिस्टर हुआ करता था, वित्त मंत्री हुआ करता था। और वित्त मंत्री ने या बोलना चाहिए टोडरमल ने ही एक प्रथा चालू की थी, उसको क्या बोलते हैं, आईने दहसाला या दहसाला पद्धति भी इसे बोलते हैं, दहसाला पद्धति भी इसे बोलते हैं। अब इस दहसाला पद्धति में होता क्या था उसे भी समझ लेते हैं।
जैसे, जैसे मान लो कोई किसान है, कोई किसान है, वो हर वर्ष कोई ना कोई फसल उगा रहा है और राजा को कुछ ना कुछ उसे कर देना होता है। मान लो पहले साल, पहले साल अगर पहले साल की बात करें, पहले साल की बात करें, उसका उत्पादन अच्छा हुआ, किसान ने हंड्रेड परसेंट उत्पादन किया, कृषि उत्पादन एग्रीकल्चर में उत्पादन अच्छा हुआ, तो वो क्या करेगा, राजा को कर देने में सक्षम होगा। मान लो की बात अगले साल ये क्या हुआ, उत्पादन फिफ्टी परसेंट हो गया, थोड़ा अकाल वकाल पानी वानी की समस्या हो गई, हुई सिंचाई विचाई की समस्या हो गई, तो आपका उत्पादन कम हो गया। और मान लो कि बात तीसरे साल ऐसा हुआ कि पूरे क्षेत्र में बहुत ज़्यादा अकाल पड़ गया, सूखा पड़ गया, सूखा पड़ गया, तो सूखा पड़ने से क्या हुआ, उत्पादन एकदम जीरो परसेंट हो गया, कोई उत्पादन नहीं हो रहा है। यानी मैं बताना ही चाह रहा हूँ कि यहाँ आप क्रमवार देख रहे हैं कि हर साल ऐसा नहीं हो सकता कि किसान जो है उत्पादन या कृषि उत्पादन उतना ही कर सके, उतना ही कर सके। तो यहाँ पर, यहाँ पर आपके टोडरमल ने एक उपाय निकाला और बोला कि हम क्या करेंगे, दस साल का, दस साल का यहाँ से सात आठ नौ और दस साल, दस साल का, दस साल का किसानों की आय का हम औसत निकालेंगे, आय का औसत निकालेंगे और उसका एक बटा तीन हम कर के रूप में लेंगे। और यही क्या था, दहसाला पद्धति था, दहसाला सिस्टम था, जिसकी शुरुआत किसने की थी, टोडरमल ने। तो ऑप्शन नंबर सी आपका क्या होगा, करेक्ट होगा, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट होगा। अगला आपका प्रश्न है, दीन इलाही का प्रचार किस शासक ने किया था, किस शासक ने किया था, बाबर ने, अकबर ने, औरंगजेब ने, शाहजहां ने, शाहजहां ने। तो मुगल वंश के शासक अकबर ने दीन इलाही नाम से एक नए धर्म की शुरुआत की थी और इस नए धर्म की शुरुआत की थी अकबर ने 1582 में, पंद्रह सौ बयासी में, पंद्रह सौ बयासी में दीन इलाही की शुरुआत की। दीन इलाही के साथ ही साथ पंद्रह सौ तिरासी में इसने एक नए कैलेंडर की शुरुआत की, एक नए संवत की शुरुआत की, जिसको हम लोग जानते हैं इलाही संवत के नाम से। इलाही संवत की शुरुआत की, एक नया कैलेंडर किसके समाप्त करके, इसके पहले जो चलता था वह चलता था हिजरी संवत, हिजरी संवत। तो हिजरी संवत को समाप्त करके यहाँ पर एक नए कैलेंडर की शुरुआत की गई थी पंद्रह सौ तिरासी में इलाही संवत, इसी इलाही धर्म पर। आपको एक और क्वेश्चन पूछेगा कि इस दीन इलाही धर्म को अपनाने वाला पहला व्यक्ति कौन था, पहला व्यक्ति कौन था? तो अकबर के नवरत्नों में जो बीरबल था, बीरबल था, उसी ने ही क्या किया था, पहली बार, पहली बार इस दीन इलाही को अपनाने वाला पहला व्यक्ति यही बीरबल हुआ करता था, जो अकबर के नवरत्नों में आता है। अगला प्रश्न, जैन साधु जो अकबर के दरबार में कुछ वर्ष रहा और जिसे जगत गुरु की उपाधि भी दी गई। ठीक है, तो जैसे मैंने बताया कि दीन इलाही नाम से अकबर ने एक धर्म चालू किया था और ये एक सर्व, सर्वधर्म सम्मान की बात करता है, यानी हर धर्म का सम्मान करेगा। इसके दरबार में हर धर्म के लोग बैठा करते थे। वैसे ही यहाँ पर हर धर्म की अगर मैं बात कर रहा हूँ तो यहाँ पर अकबर के दरबार में जैन धर्म से भी एक जैन साधु रहा करते थे, जिनका नाम था हरि विजय सूरी। हरि विजय सूरी इनके दरबार में रहा करते थे। और वैसे ही आप जानते हैं अकबर ने, अकबर ने अपने काल में, अपने काल में सिखों के, सिखों के चौथे गुरु, सिखों के चौथे गुरु रामदास को भी, है ना, रामदास को भी यहाँ पर 500 बीघा जमीन रामदास को, गुरु रामदास को 500 बीघा जमीन दी थी। किस चीज के लिए? अमृतसर शहर बसाने के लिए। अमृतसर शहर बसाने के लिए अकबर ने 500 बीघा जमीन सिखों के चौथे गुरु रामदास को दी थी। तो इस चीज को भी आप याद रखिएगा, क्योंकि अकबर के दरबार में बहुत से अलग-अलग धर्म के लोग रहा करते थे, उनके नाम भी आपको पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन, अकबर के काल में महाभारत का फारसी अनुवाद किसने किया? अकबर के काल में, अकबर के काल में या अकबर के नवरत्नों में बहुत से लोग यानी बोलना चाहिए अनुवादक के रूप में, ट्रांसलेटर के रूप में कार्य किया करते थे, जिसमें आपका जिसने महाभारत को फारसी अनुवाद किया था उसका नाम है फैजी। फैजी फैजी ने महाभारत का, महाभारत का फारसी में अनुवाद किया था, फारसी में अनुवाद किया था। इसके साथ ही साथ एक थे अब्दुल रहीम खान खाना, अब्दुल रहीम खान खाना, अब्दुल रहीम खान खाना ने ही आपका तुजुके बाबरी का अनुवाद, तुजुके बाबरी का अनुवाद किसमें किया? बाबरनामा में। तो बाबरनामा जो है फारसी भाषा में लिखी गई थी और इसे इसमें अनुवाद करने वाले कौन थे आपके? कौन? अब्दुल रहीम खान खाना, अब्दुल रहीम खान खाना। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। ईस्ट इंडिया कंपनी ने जहांगीर के दरबार में पहले किसे भेजा? यानी आपके मुगल वंश के टाइम में जो ईस्ट इंडिया कंपनी से व्यापार की अनुमति मांगने पहले कौन आया था, पहले कौन आया था उसके बारे में पूछ रहे हैं। तो sir Thomas Roe, Vasco da Gama, Hawkins या जॉब चार्नक, जॉब चार्नक। तो यहां पर ईस्ट इंडिया कंपनी की जब स्थापना हुई थी 1599 में, तब उसके बाद कहीं ना कहीं व्यापार की अनुमति लेने, परमिशन, बिजनेस के परमिशन के लिए यहाँ पर अपने कुछ इन्होंने दूतों को भेजा था, एम्बेसडर को भेजा था, जिसमें सबसे पहला जो एम्बेसडर यहाँ भारत में आया था उसका नाम है Hawkins, captain Hawkins. Captain Hawkins Bharat में, भारत में जहांगीर के दरबार में आया था, भारत में जहांगीर के दरबार में आया था। जब ये जहांगीर के दरबार में आता है कैप्टन हॉकिंस, कैप्टन हॉकिंस, तो उस समय जो लेटर लेके आता है, राजा का नाम का जो लेटर लेके आता है वो अकबर का लेके आता है। और जहांगीर के समय तक यानी इसके पहुंचते तक, कैप्टन हॉकिंस के पहुंचते तक अकबर की डेथ हो जाती है और ये पहुंचता है जहांगीर के दरबार में। और जहांगीर देखता है कि मैं तो मेरे पिता के नाम का लेटर लेके आया, तो कहीं ना कहीं जहांगीर को ये चीज पसंद नहीं आती। साथ ही साथ, साथ ही साथ जहांगीर के सामने जब ये कैप्टन हॉकिंस खड़ा होता है तो इनमें जब बातचीत होती है तो यहाँ एक चीज और देखने मिलती है कि कैप्टन हॉकिंस जो है ये बहुत चालाक व्यक्ति होता है। चालाक व्यक्ति बोलने का मतलब अंग्रेज है तो अंग्रेज व्यापार करने आए हैं और व्यापार करना चाह रहे हैं तो कुछ ना कुछ चालाकी तो करेंगे। तो यहाँ पर ये जहांगीर के साथ कैप्टन हॉकिंस जो है जहांगीर के साथ फारसी भाषा में बात करता है, फारसी भाषा में, और ये फारसी भाषा का उसका ज्ञान देखकर जहांगीर खुश हो जाता है और कैप्टन हॉकिंस को, कैप्टन हॉकिंस को एक टाइटल देगा और इसे बोलेगा इंग्लिश खां, क्या बोलेगा? इंग्लिश खां। किसे बोल रहा है? कैप्टन हॉकिंस को। कैप्टन हॉकिंस, कैप्टन हॉकिंस जब आया है तो ये टाइम भी कौन सा है आपका? 1608 में आया है, 1608 में, 1608 में आया है। और इस समय इसे टाइटल क्या मिला? इंग्लिश खां का। इंग्लिश खां का टाइटल मिलने का रीजन क्या है? क्योंकि इसे फारसी भाषा का ज्ञान था। किसको? किसको? आपके कैप्टन हॉकिंस को, हॉकिंस को। क्लियर है? अगला क्वेश्चन, पिएट्रा डोरा निम्न में से किसमें संबंधित है? पिएट्रा डोरा, पिएट्रा डोरा सबसे पहले जान लीजिए पिएट्रा डोरा क्या है? एक आर्ट है, एक आर्ट है। मुगल काल में एक आर्ट चला करती थी जिसका नाम था पिएट्रा डोरा। तो पहले समझ लेते हैं चार ऑप्शन में से कौन सा होगा। दीवारों में अर्ध कीमती पत्थर जड़कर फूलों वाली नक्काशी, मीनारों की टेढ़ी मेढ़ी दीवार, संरचना में मेहराब या इमारतों में मार्बल का प्रयोग, इमारतों में मार्बल का। तो जो पिएट्रा डोरा शैली है वह है दीवारों में कीमती पत्थरों को जड़ना और नक्काशी करना, यानी आपका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, ए करेक्ट होगा। अब ये दीवारों में नक्काशी यानी किस टाइप की चीज है? जैसे मान लो कि बात मुझे ये जैसे आपका बोर्ड है, ये आपका दीवार है मान लीजिए, इसमें मैं चाहता हूं कि इसमें फूल बनाऊं, इसमें क्या करूं? फूल बनाऊं। तो फूल बनाने के लिए क्या करेंगे, यहां पर कुछ पत्थरों को, कीमती पत्थरों को, अलग-अलग रंग के पत्थरों को मैं क्या कर दूंगा, जड़ दूंगा, जड़ दूंगा, ठीक है। जड़ने के बाद अगर अब मैं बोलूंगा कि आप इसमें हाथ लगाइए तो कहीं ना कहीं आपको पता चलेगा ना कि इसमें कीमती पत्थर जड़े गए हैं, जड़े गए हैं, उसका आभास जरूर आपको हो जाएगा। बट इस पिएट्रा डोरा शैली की खासियत ये थी, अगर आप इसमें हाथ चलाएंगे, हाथ चलाएंगे तो आपको बिल्कुल पता नहीं चलेगा कि इसमें पत्थर को जड़ा गया है। ये लगता ऐसा है कि दूर से अगर आप देखेंगे तो आपको बिल्कुल लगेगा कि ये क्या है, केवल और केवल पेंटिंग है, इसमें पत्थरों को नहीं जड़ा गया है। ये इसकी खूबसूरती है पिएट्रा डोरा शैली की। और इसी पिएट्रा डोरा शैली का यूज आपके आगरा के ताजमहल में भी किया गया है, आगरा के ताजमहल। क्लियर? तो इस आर्ट को आप याद रखिएगा, पिएट्रा डोरा शैली मुगल काल के समय में की गई थी। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? अकबर का मकबरा सिकंदरा में है कि नहीं? तो यह अकबर का मकबरा आपको कहां मिलेगा? सिकंदरा में मिलेगा, यह करेक्ट है। जहांगीर का मकबरा शाहदरा में मिलेगा आपको, लाहौर में शाहदरा में। तीसरा जो लिखा हुआ है शेख सलीम चिश्ती का मकबरा फतेहपुर सीकरी में, फतेहपुर सीकरी में शेख सलीम चिश्ती का मकबरा आपको मिल जाएगा। और ये फतेहपुर सीकरी क्या थी उस समय पर? उस समय पर अकबर के बनाई हुई एक राजधानी थी, अकबर की राजधानी हुआ करती थी फतेहपुर सीकरी। और एक इसी शेख सलीम चिश्ती के नाम पर अकबर ने अपने बेटे का नाम, अपने बेटे का नाम भी क्या रखा था? सलीम रखा था, सलीम रखा था। क्लियर है? अगला जो है डी ऑप्शन कि निजामुद्दीन औलिया का मकबरा वो कहाँ लिखा हुआ है? अजमेर में। तो इनका मकबरा अजमेर में नहीं है, तो ये वाला ऑप्शन क्या है आपका? गलत है, ये वाला गलत है। और आपको पूछा है कि कौन सा सुमेलित नहीं है, तो आपका कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर डी सुमेलित नहीं है। यानी निजामुद्दीन औलिया का जो मकबरा आपको मिलेगा वो मिलेगा आपको दिल्ली में, दिल्ली में निजामुद्दीन औलिया का मकबरा आपको दिल्ली में मिलेगा।
अगला क्वेश्चन, दिल्ली के लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? बहुत आसान सा प्रश्न है। दिल्ली के लाल किले का निर्माण यहाँ पर शाहजहां ने कराया था, मुगल काल के शासक शाहजहां ने, जिसे शाहजहां के टाइम को हम लोग एक चीज से और जानते हैं, इसके समय को बोलते हैं हम लोग स्थापत्य कला का, स्थापत्य कला का स्वर्ण काल भी बोलते हैं। क्या बोलेंगे? स्थापत्य कला का स्वर्ण काल भी हम लोग बोलते हैं। किसके टाइम को? शाहजहां के टाइम को। शाहजहां के टाइम को स्थापत्य कला का स्वर्ण काल बोलते हैं, क्योंकि शाहजहां ने बहुत सी चीजों का निर्माण किया था। जैसे आपका एक तो लाल किला का निर्माण किया गया, साथ ही साथ लाल किला के सामने ही आपको मिल जाएगा दिल्ली में ही क्या, जामा मस्जिद। जामा मस्जिद का भी निर्माण किसने किया था? शाहजहां ने किया था। और आगरा के ताजमहल, आगरा का ताजमहल का भी निर्माण शाहजहां ने किया था, शाहजहां ने किया था। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। धर्मट का युद्ध निम्न में से किनके बीच लड़ा गया? मोहम्मद गौरी व जयचंद, बाबर व अफगान, औरंगजेब व दारा शिकोह, अहमद शाह दुर्रानी व मराठा मराठा। तो यह युद्ध लड़ा गया औरंगजेब व दारा शिकोह, दारा शिकोह। तो ये कौन सा ऑप्शन होगा आपका? ऑप्शन नंबर सी, औरंगजेब व दारा शिकोह के बीच यह युद्ध लड़ा गया। अब यह युद्ध क्यों हो रहा था? यह हो रहा था युद्ध उत्तराधिकार के लिए, उत्तराधिकार के लिए। शाहजहां की मृत्यु के बाद यहाँ पर भाइयों के बीच में, भाइयों के बीच में लड़ाई चालू हो गई थी, जिसमें एक धर्मट का युद्ध भी लड़ा गया। तो आइए देखते हैं कि उत्तराधिकार के लिए कौन-कौन से युद्ध लड़े गए। तो यहाँ पर सबसे पहला युद्ध लड़ा गया था बहादुरपुर का युद्ध। बहादुरपुर का युद्ध सबसे पहला युद्ध लड़ा गया, बहादुरपुर का युद्ध। दूसरा लड़ा गया था औरंगजेब के द्वारा, उसे बोलेंगे धर्मट का युद्ध, धर्मट का युद्ध। तीसरा युद्ध लड़ा गया जिसके बाद कहीं न कहीं औरंगजेब जीत गया और अपना राज्य अभिषेक करवाया था इसने, उसे बोलेंगे हम लोग सामूगढ़ का युद्ध। सामूगढ़ का युद्ध पहली बार राज्याभिषेक करवाया गया इसके बाद औरंगजेब सामूगढ़ के युद्ध के बाद। और चौथा एक युद्ध होगा जिसको बोलेंगे हम लोग देवराय का युद्ध, देवराय का युद्ध, देवराय का युद्ध। तो ये चार लड़ाइयां लड़ने के बाद कहीं ना कहीं औरंगजेब जो है लास्ट के दो लड़ाइयों के बाद अपना दो बार राज्याभिषेक करवाएगा। तो कई बार आपको क्वेश्चन पूछता है किस शासक ने मुगल के, मुगल वंश के किस शासक ने दो बार राज्याभिषेक करवाया था। तो सामूगढ़ के बाद पहली बार राज्याभिषेक औरंगजेब ने करवाया और देवराय के बाद भी अपना राज्याभिषेक किसने करवाया था? औरंगजेब ने करवाया था। अगला क्वेश्चन, किस मुगल सेनापति के साथ शिवाजी ने सोलह सौ पैंसठ में पुरंदर की संधि पर हस्ताक्षर किए? पुरंदर की संधि पर हस्ताक्षर किए। तो पुरंदर की संधि होती है उस समय जयसिंह के साथ शिवाजी की। तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा होगा? बी करेक्ट होगा। अब होता क्या है, पुरंदर की संधि जो है औरंगज़ेब के समय में, औरंगज़ेब के समय में औरंगज़ेब का जब शासन चल रहा था, औरंगज़ेब का शासन चल रहा था, उसी समय मराठा साम्राज्य का भी उदय हो चुका था। और मराठा साम्राज्य के जो उस समय महत्वपूर्ण जो शासक थे, शक्तिशाली जो शासक थे, वह थे शिवाजी। तो शिवाजी के साथ शिवाजी को पकड़ने के लिए कहीं ना कहीं जयसिंह को भेजा गया था औरंगज़ेब के द्वारा। और जैसी जब जाएँगे तो शिवाजी के साथ शिवाजी को यहाँ पर कैद कर लेंगे, कैद कर लेंगे। और उनके साथ उनको एक मजबूर करेंगे एक संधि के लिए। उस संधि को हम लोग बोलेंगे क्या? पुरंदर की संधि, पुरंदर की संधि। तो यह पुरंदर की संधि 1665 में शिवाजी और जयसिंह के बीच होती है। इस संधि के अंतर्गत ही, इस संधि के अंतर्गत ही क्या है, शिवाजी जो है अपने बेटे बेटे संभाजी के साथ, संभाजी के साथ औरंगज़ेब के दरबार में पहुँचते हैं, यानी औरंगज़ेब के दरबार में यानी आगरा में पहुँचते हैं। और आगरा में जब पहुँचते हैं शिवाजी और इनके बेटे जिनका नाम है संभाजी, शिवाजी और संभाजी जब पहुँचते हैं आगरा में तो वहाँ पर उन्हें राजा जैसा सम्मान नहीं दिया जाता और बोला जाए तो अकबर के द्वारा, सॉरी औरंगज़ेब के द्वारा, औरंगज़ेब के द्वारा इसका अपमान कर दिया जाता है। औरंगज़ेब के द्वारा संभाजी का, संभाजी का और शिवाजी का अपमान कर दिया जाता है, जिसके बाद इन दोनों को, शिवाजी और संभाजी को कैद कर लिया जाता है, जिसे हम लोग बोलते हैं आगरा का जयपुर भवन। आगरा का जयपुर भवन, आगरा के जयपुर भवन में शिवाजी को कैद कर लिया जाता है, कैद कर लिया जाता है। तो ये सब कब हुआ था? जब यहाँ पर पुरंदर की संधि हुई और इस पुरंदर की संधि के अंतर्गत ही शिवाजी कहाँ गए थे? आगरा में, आगरा में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। किस मुगल सेनापति के साथ शिवाजी ने 1665 में पुरंदर की संधि पर हस्ताक्षर किए? तो ये 1665 की बात है जब औरंगज़ेब ने औरंगज़ेब को ने शिवाजी को पकड़ने के लिए, शिवाजी को पकड़ने के लिए जयसिंह को भेजा था, जयसिंह को। और जयसिंह और शिवाजी के बीच में एक संधि हुई थी जिसको बोलते हैं हम पुरंदर की संधि। और इसी पुरंदर की संधि के अंतर्गत, इसी पुरंदर की संधि के अंतर्गत शिवाजी ने, शिवाजी कहाँ गए थे? आगरा गए थे। तो इसी संधि के अंतर्गत शिवाजी, शिवाजी और इनके बेटे जिनका नाम है संभाजी, शिवाजी और संभाजी कहाँ गए थे? आगरा गए थे। और आगरा में जब गए तो औरंगज़ेब के दरबार में इन्हें प्रॉपर वैसा राजा जैसा सम्मान नहीं दिया गया, जिस कारण कहीं ना कहीं यहाँ पर शिवाजी नाराज हुए और औरंगज़ेब ने, औरंगज़ेब ने शिवाजी को ही कैद कर लिया, शिवाजी को ही कैद कर लिया। तो शिवाजी को कैद किया, उस जगह का भी नाम आप याद रखेंगे, एग्जाम में पूछता है। तो इन्हें कैद किया गया जयपुर भवन में, जयपुर भवन में। अब देखिए नाम भले जयपुर भवन है, जयपुर भवन है, बट ये जयपुर भवन कहाँ पड़ेगा? आगरा में। तो इन्हें कैद कहाँ किया गया था? आगरा के जयपुर भवन में कैद किया गया था। कहां पर? इस पुरंदर की संधि के अंतर्गत शिवाजी पहुंचे थे आगरा और आगरा में इन्हें कैद कर लिया गया। वो कौन सा भवन है? जयपुर भवन है। इसको याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा था जयपुर भवन कहाँ है, तो मोस्टली लगा कि ये नाम से लगा कि राजस्थान में, बट ये कहाँ मिलेगा आपको? आगरा में, आगरा में। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अगला क्वेश्चन है, जजिया किसके शासनकाल में पुनः लगाया गया था? पुनः लगाया गया था अकबर, औरंगजेब, जहांगीर और हुमायूं। तो यहाँ पर जो जजिया कर मैंने बताया था मोहम्मद बिन कासिम ने फर्स्ट टाइम लगाया था, अकबर ने पंद्रह में इसे समाप्त कर दिया था और आगे चलकर, आगे चलकर औरंगजेब के द्वारा, औरंगजेब के द्वारा इस जजिया कर को, इस जजिया कर को पुनः लागू किया गया था, पुनः लागू किया गया था। इस चीज को आप याद रखिएगा। कौन सा मकबरा द्वितीय ताजमहल कहलाता है? अनारकली का मकबरा, एतमादुद्दौला का मकबरा, रबिया उद्दौरानी का मकबरा या इनमें से कोई नहीं? कोई नहीं। तो यहां पर रबिया उद्दौरानी या रबिया बीबी, जिसे हम बीबी का मकबरा के नाम से भी जानेंगे, बीबी का मकबरा, बीबी का मकबरा, बीबी का मकबरा का निर्माण, बीबी का मकबरा का निर्माण यहां पर औरंगजेब ने करवाया था, औरंगजेब ने करवाया था। और इसी को क्या कहा जाता है? ताजमहल का, ताजमहल का दूसरा शकल या बोलना चाहिए द्वितीय ताजमहल कहा जाता है बीबी के मकबरा को। और ये बीबी का मकबरा आपको कहाँ मिलेगा? औरंगाबाद, औरंगाबाद महाराष्ट्र में यह बीबी का मकबरा आपको मिलेगा, बीबी का मकबरा। साथ ही साथ ये वाले ऑप्शन को भी देखते हैं हम, एतमादुद्दौला के मकबरा के बारे में भी जान लेते हैं। एतमादुद्दौला का मकबरा जो है यहाँ पर नूरजहां के द्वारा, नूरजहां के द्वारा आगरा में बनवाया गया था। और इसकी खासियत कुछ थी, इसकी खासियत ये थी कि हमने अभी पिछले कुछ क्वेश्चन में देखा था एक पेट्रा डोरा शैली, तो पेट्रा डोरा शैली का फर्स्ट टाइम यूज इसी एतमादुद्दौला के मकबरे में किया गया था, एतमादुद्दौला के मकबरे में किया गया था। और फर्स्ट टाइम पहली बार, पहली बार संगमरमर का यूज भी इसी मकबरे में किया गया, संगमरमर का यूज किया गया, संगमरमर का पहली बार संगमरमर का यूज एतमादुद्दौला के मकबरे में किया गया। और ये एतमादुद्दौला का मकबरा कहाँ मिलेगा आपको? आगरा में, आगरा में। ठीक है, तो इस चीज को भी याद रखिएगा, पेट्राडोरी का फर्स्ट टाइम यूज एतमादुद्दौला के मकबरे में किया गया और दूसरी बात कि संगमरमर का यूज भी यहाँ किया गया था। अगला क्वेश्चन, दिल्ली के मोती मस्जिद का निर्माण किसने किया था? दिल्ली के मोती मस्जिद का निर्माण की, किसने किया था? तो दिल्ली में जो मोती मस्जिद है उसका निर्माण औरंगजेब ने किया था, औरंगजेब ने। तो ऑप्शन नंबर डी आपका क्या है? करेक्ट है। औरंगजेब ने दिल्ली के मोती मस्जिद का निर्माण किया था। एक चीज और कि और आपको पूछेगा कि आगरा में भी एक मोती मस्जिद है, आगरा में मोती मस्जिद है, उसका निर्माण किसने किया था? तो आगरा की मोती मस्जिद का निर्माण शाहजहां ने किया था। आगरा में भी आपको एक मोती मस्जिद मिलेगा, आगरा में मोती मस्जिद मिलेगा, उसका निर्माण यहां पर किसने किया था? शाहजहां ने किया था, शाहजहां ने किया था।
क्लियर है? तो यहाँ पर आज के हमारे कुछ जितने भी हमारे प्रश्न थे प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए, उसका हमारा आज का सीरीज खत्म होता है। तो आज के टॉपिक के खत्म होते होते मैं मुगलों के कुछ शासकों के नाम आपको बता देता हूं जिसका क्रम आपको पूछा जा सकता है। सबसे पहले मुगल वंश के जो शासक हुए थे उनका नाम था बाबर। बाबर सबसे पहले मुगल वंश के शासक हुए थे बाबर। बाबर के बाद इसका बेटा आया था जिसका नाम था हुमायूं। बाबर के बाद अगला शासक जो आया था हुमायूं। तीसरा हुमायूं के बाद आया था शासक अकबर, अकबर। और चौथा जो शासक था उसका नाम था अकबर के बाद जहांगीर, अकबर के बाद जहांगीर। और जहांगीर के बाद अगला एक शासक आया था मुगल काल का जिसका नाम है शाहजहां, शाहजहां। और लास्ट एक शासक मुगल वंश का है ना, एक उत्तर मुगल काल आएगा, उसके पहले का ये मुगल काल है, तो उस मुगल काल में अंतिम शासक होंगे आपके औरंगजेब, औरंगजेब। तो ये हुआ मुगलों का क्रम, औरंगजेब। तो इसका एग्जाम में आपको पूछा जाएगा तो आपको क्रम याद रखना है। पहले आएगा मुगल वंश में बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां और अंतिम शासक औरंगजेब, औरंगजेब। इसी के साथ आज के इस सीरीज को, आज की जो श्रृंखला जो चली हमारे प्रश्नों की, उसे आज हम समाप्त करते हैं। अगले वीडियो में हम देखेंगे कि मुगल काल के बाद यानी मुगलों के टाइम में ही कहीं ना कहीं अंग्रेज आना चालू हो जाएंगे, तो आपको देखने मिलेगा कि अगले हम वीडियोस में कहीं ना कहीं अंग्रेजों के बारे में भी प्रश्न लेकर आएंगे। तो इसी के साथ यह वीडियो मैं समाप्त करता हूँ। धन्यवाद।